आज हम doescus करेंगे defect of eye मतलब अपनी जो आइप होती है उसमें कौन-कौन से defect होते हैं उनके बारे में हम discuss करेंगे तो पिछली क्लास में हमने eye की structure के बारे में study किया था और उसको हमंने complete नहीं था आज हम जो defect हैं उनको explain करेंगे तो यह structure । आई की है इसे को हमने complete नहीं बनाये है को समी हमने इकल बना लिया था अब हमारा जो focus है वो जो eye lens होता है जो कि एक तरीकी से चमतकारी lens है विकोज वह अपनी focal length को adjust कर लिता है और object कहीं पर भी रहे आई के सामने उसकी में हमीशा रेटिना पर बनावी इकोसिस करता है तो यह स्पेशल ट्रैक्टर शिक्स जो होता था लेंज का उसको हम बोलते हैं अपमोडिशन पावर ओफ आई तो अब हम दिसक्स करते हैं डिफेक्ट ओफ आई इसके बारे में तो पर्स्ट इफेक्ट है है कि मायोपिया यभी खमीश को कह सकते है शोर्ट साइडनेश है हाइप्रमेटरोपिया यह फिर लॉऑ साइडनेश सबसे पहले हम इसकिस करेंगे मायोपिया के इसको सोर्स नाइट में हो दे हैं तो एक चीज़ सबसे पहले दहान रखना अगर किसी भी ओगजेक्ट को आई के सामने रखते हैं कि यहां पर कोई और पॉजेक्ट रखा इसका नाम सब और यह भी है तो इसकी मीज़ बनने का प्रोसेस कहा है यहां से लाइट जाएगी कि यह बाणों यह कोई दो लाइट है यह सब्सक्राइट को कि करेगा और करता है इसको रेटिविक्ट करने की स्कूर्फ करने है अगर कर के देगा ओधर यह इमेंज रेटिविक्ट डिखाई देगा अगर रेटीना के इधर या इधर बनती है तो सिरक ना-कुछ डिफेक्ट होगा इसमें तो अब हम बात करते हैं मायोपिया या फिर सोल्व साइटनेस तो यह जो डिफेक्ट होता है जिसको भी डिफेक्ट हो जाता है उसको पास का जो ओबजेक्ट है वो तो clear दिखाई देता है बट दूर का जो object है वो clear दिखाई नहीं देता है ध्यान रखना दिखाई तो देता है बट clear दिखाई नहीं देता है कुछ दिखाई दिखाई नहीं देता है इस इफेक्ट में जो object होता है सब्सक्राइब है इस object की जो image है तो रेटिना से थोड़ा से पहली बन जाती है यहां पर यह बन जाती है object तो आपने को पता है image अगर रेटिना पर नहीं बन रही है जाहिसी बात है कोई नगा कोई defect होगा तो इस defect को हम बोलते हैं तो इमेज में रेखिना से पहले धन जाती है। जिसमें पास की अबजेक्त तो धिखाई देगा बड़ ग्लेयर दिखाई नहीं देता है। तो हम बोलते हैं माईपिया। अब बात की आती है कि ये डिधेक्ट हुआ क्यों है थोbyस मेशति है तो इस प्रोड़न क्या हुए है जो फोकल में धती है यहां पर आचोगी है इस वज़े से एक इफेक्ट क्रियेट हुआ है अब इसका यहां पर है तो हम कह सकते हैं कि जो डिफेक्ट है इसका जो रीजन है वो यह है इस आई लेंज की फोकल लेंग कम हो चुकी है यहां पर बनाना है ठोगने आट के पास जाते हैं तो मनेंटा करता है अपने को लेंज से सजिस्ट करता है अपनी आप क्या है निश्कें को और करता है कि वह को लेंग साब लगा हो तो आपका इसलों डिफ्रेक्ट है वो किलियर हो जाएगा अब गोगा कैसे तो देखो यह को लेंग से है टी लाइट को डाइबर्स करता है अब यह कॉन्वेक्स लाइन से है यह लाइट को करेंगा तो अब अपने को ओप्चेक्ट किलियर दिखाई देगा तो यह होगे इसका सोलुशन माल किया का क्लियर है थैंक यू